आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शेख महाजबीन अलमास। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि रेडियो एक शानदार माध्यम है जो सकारात्मक रूप से लोगों को प्रभावित कर सकता है। आज विश्व रेडियो दिवस पर एक ट्वीट संदेश में प्रधानमंत्री ने रेडियो के सभी श्रोताओं को शुभकामनाएँ दी और रेडियो से जुड़े उन सभी को बधाई दी है जो अपने श्रोताओं को रेडियो से नवीन सामग्री और संगीत की गूंज सुनाते हैं। श्री मोदी ने एक शानदार माध्यम के रूप में रेडियो की सराहना करते हुए कहा कि यह समाज को घनिष्ठता से जोड़ता है। श्री मोदी ने कहा कि उन्होंने हर महीने आकाशवाणी पर प्रसारित मन की बात कार्यक्रम के लिए रेडियो के सकारात्मक प्रभाव का व्यक्तिगत रूप से अनुभव किया है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने विश्व रेडियो दिवस के अवसर पर लोगों को शुभकामनाएँ दी हैं। श्री नायडू ने कहा कि रेडियो संचार का एक लोकप्रिय माध्यम होने के साथ ही सूचना और मनोरंजन का भी एक प्रमुख स्रोत है। सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने विश्व रेडियो दिवस पर सभी को शुभकामनाएँ दी हैं। एक ट्वीट में श्री जावड़ेकर ने कहा कि रेडियो का लगातार विस्तार हो रहा है। उज्जैन में भाजपा विधायकों का प्रशिक्षण वर्ग आयोजित किया जा रहा है। इसमें भाग लेने के लिए आज सुबह मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान उज्जैन पहुँचे। श्री चौहान के बाद बंगाल प्रभारी व राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय प्रशिक्षण में पहुँचे। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर कल ही उज्जैन पहुँच गए थे। धार ज़िले में स्थित मांडू की ऐतिहासिक धरोहर और विशिष्ट स्थापत्य कला से पर्यटकों को रूबरू कराने के लिए खोजने में खो जाओ थीम पर तीन दिवसीय मांडू उत्सव आज से शुरू हो गया है। उत्सव के दौरान विभिन्न संगीतमय प्रस्तुतियाँ, adventure sports, heritage walk, cycling जैसी गतिविधियाँ होंगी। प्रमुख सचिव पर्यटन एवं संस्कृति शिवशेखर शुक्ला ने बताया कि मांडू उत्सव के दौरान सभी उम्र के पर्यटकों के लिए उनकी रुचि अनुसार गतिविधियाँ आयोजित की जाएँगी। खाने के शौकीन लोगों को परंपरागत व्यंजनों के साथ स्थानीय व्यंजनों का तड़का देने के लिए विशेष स्टॉल लगाए गए हैं। पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर ने शाम चार बजे मांडू उत्सव में शामिल होंगी। अब खबर मौसम की। वर्तमान में कोई वेदर सिस्टम सक्रिय नहीं होने की वजह से प्रदेश में मौसम शुष्क बना हुआ है। आसमान साफ़ रहने के कारण धूप में तलखी महसूस होने लगी है। वर्तमान में हवा का रुख उत्तर पश्चिमी और उत्तर पूर्वी हो रहा है। उत्तर भारत की तरफ़ से आने वाली सर्द हवाओं के कारण दिन का तापमान अधिक नहीं बढ़ पा रहा है। साथ ही रात में ठंड बरकरार है। मौसम विभाग के मुताबिक दो तीन दिन तक मौसम का मिजाज इसी तरह बना रहेगा। इसके बाद पंद्रह फरवरी से मौसम एक बार फिर बदलेगा और प्रदेश के कुछ स्थानों पर बादल छाने के साथ बारिश होने की संभावना है। पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे कम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस खजुराहो, रीवा और उमरिया में दर्ज किया गया।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। पन्ना जिले में रबी फसल उपार्जन के लिए पंजीयन 20 फरवरी तक किया जाएगा। टीकमगढ़ जिले में विभिन्न मांगों को लेकर सहकारी समिति कर्मचारियों की हड़ताल के कारण उचित मूल्य की दुकानें बंद हैं, जिससे गरीब परिवारों को राशन नहीं मिल पा रहा है। सड़क सुरक्षा माह के अंतर्गत कल आगर मालवा में एक एनजीओ द्वारा जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए गए। वहीं जिला स्तरीय सेमिनार में विद्यार्थियों ने निबंध, चित्रकला, स्लोगन और क्विज प्रतियोगिताओं में हिस्सा लिया। कटनी जिले के विभिन्न विकासखंडों में दिव्यांगजनों को कृत्रिम अंग एवं सहायक उपकरण देने के लिए प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया। शिवपुरी जिले में पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति एवं आवास सहायता योजना के लाभ से वंचित विद्यार्थी चौदह फरवरी तक आवेदन कर सकते हैं। मंडला जिले के मोतीनाला थाना क्षेत्र में पुलिस मुठभेड़ में एक महिला और एक पुरुष नक्सली मारे गए। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।